पौधे जीवन में सुख और शांति का अनुभव कराते हैं। इनसे जहां हरियाली बढ़ती है, वहीं ये पर्यावरण के लिहाज से भी काफ़ी सही माने जाते हैं। वास्तुशास्त्र में विभिन्न तरह के पौधों के बारे में बताया गया है। इनमें से कुछ पौधे काफ़ी लकी माने जाते हैं। जीवन में वास्तुशास्त्र का काफ़ी महत्व होता है। वास्तु के हिसाब से अगर घर को तैयार किया जाए और सामान रखे जाएं तो कई तरह के दोष और समस्याओं से निजात मिलने लगती है। वास्तु के अनुसार कुछ पौधे काफ़ी शुभ माने जाते हैं। इनको घर में रखने या लगाने मात्र से सकारात्मक ऊर्जा का संचार होने लगता है और घर में खुशहाली और बरकत आने लगती है। आज एक ऐसे ही पौधे स्पाइडर प्लांट की बात करेंगे, जिसको मनी प्लांट से भी ज़्यादा असरदार माना जाता है। इसको लगाने से धन लाभ के योग बनने लगते हैं। स्पाइडर प्लांट देखने में छोटा मगर काफ़ी आकर्षक होता है। इसे घर में किसी भी जगह आसानी से रखा या लगाया जा सकता है। इसको लगाने से पॉजिटिव एनर्जी का एहसास होता है। इस प्लांट को घर या ऑफिस कहीं भी रखा जा सकता है। कार्यस्थल में रखने से कारोबार में तरक्की होती है और मुनाफा बढ़ता है। वहीं घर में रखने से निगेटिव एनर्जी दूर होती है और परिवार में प्रेम, सौहार्द, सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार पौधों को घर की उत्तर, पूर्व, उत्तर पूर्व या उत्तर पश्चिम दिशा में रखना फलदायी माना जाता है। आप अगर इसे कार्यस्थल पर रखना चाहते हैं तो मेज पर रखना शुभ होता है। स्पाइडर प्लांट को घर के लिविंग रूम, किचन, बालकनी और स्टडी रूम में रखा जा सकता है। स्पाइडर प्लांट को कभी गलती से भी सूखने न दें। किसी कारणवश अगर यह पौधा सूख जाता है तो इसे तुरंत हटाकर नया प्लांट लगाना या रखना चाहिए। स्पाइडर प्लांट को कभी भी घर की दक्षिण और पश्चिम दिशा में न लगाएं। इस दिशा में यह पौधा रखने से अशुभ फल देने लगता है। स्पाइडर प्लांट को सेहत के लिहाज से भी काफ़ी फायदेमंद माना गया है। वास्तु के अनुसार इस प्लांट को घर में रखने से तनाव और डिप्रेशन को दूर करने में मदद मिलती है। इसके घर की निगेटिव एनर्जी बाहर चली जाती है और बुरी शक्तियों का नाश होता है।